नमस्क्राइब दोस्तों मैं आपका मनुभात्वाज GD Physi Technology में स्वाज़त करता हूँ दोस्तों जैसे कि सब लोगों के पास laptop होता है Android TV होता है और वो चाहते हैं हम game खेले अपने laptop पर और Android TV पर दोस्तों जो आज की वीडियो है इसी gamepad से related है और यह एक ऐसा gamepad है जो आप सबी लोगों को game खेलने में मददकार साबित होगा आपके laptop पर और Android TV पर तो दोस्तों आज इस वीडियो के नदर हम उसकी unboxing करेंगे और वो जो product है वो है Red Gear का यह देखेगा Red Gear का gamepad और दोस्तों इसकी मैं testing कर चुका हूँ एक महिने का continuous यूज करने के बाद मैं आज ये वीडियो लेकर आया हूँ और दोस्तों ये Red Gear का जो हमारा gamepad है इसकी जो cost है वो less than 1500 रुपीज आपको मिलती है आप इसे खरी सकते है फिलिपकार्ट से या Amazon से अगर आप तो खरीना चाते हैं तो description box में मैं उसका एक bind link भी दे दूँगा जहाँ पर आपके लिग करके इस product को खरी सकते हैं तो चलिए चलते हैं और इसकी हम unboxing करते हैं चलिए दोस्तो वीडियो हम स्टार्ट करते हैं और यह जो आप सामने देख पा रहे हैं यह है red gear pro series wireless gamepad upgraded version है साथ में यहाँ दो डोगल दिया गया है इसकी box के साथ और दोस्तों इसके अंदर x input and direct input compatible दिया गया है किसी भी windows के साथ और android tv के साथ इसकी जो wireless range है वो है 10 meter और यह rechargeable है जो इस box पर mention कर रखा है मैं और भी दिखा देता हूँ क्या क्या mention है यहां लिखा है integrated force feedback कहने का मतलब यह है इसके अंदर vibrator भी है force feedback भी लेगा जैसे जैसे आप game खेलेंगे built-in battery हाँ बिल्कुल बैटरी इसके अंदर है इसके अंदर मिलता है आपको illuminated abxy keys यह देखेगा abxy keys हैं आपर windows 10 compatible है जैसे मैं आपको बता चुका हूँ two analog triggers है two analog sticks है 10 meter wireless connectivity है और up to 10 hours का gameplay है यानि इस gamepad के साथ आप 10 गंदे तक continuous game खेल सकते हैं यह था front में back में देख लेते हैं दोस्तों back में आपर manufacturing details दिया हुआ है और system requirement के बारे मता रखा है Windows 7, Windows 8, Windows Vista, Windows XP, Windows 10 और connection USB और साथ के साथ यह Android TV के साथ भी connect हो सकता है जो ओलेड़ी में आपको बता चुका हूँ इस side देखते हैं इस side देखी क्या लिखा हुआ है यह लिखा है trigger to enhance your gameplay, force feedback, turbo button और illuminated keys जो मैं ओलेड़ी आपको बता चुका हूँ इस side देखते हैं देखेगा दोस्तों अगर आप इसे Windows पे खेलते हैं कहने का मतलब है laptop या PC भी खेलते हैं आपको driver डाउनलोड करना पड़ेगा यह इसका address दिया हुआ है यह देखेगा दोस्तों यहां लिखा है wireless connectivity saves all the clutter and massive wires wireless connectivity है तो आपको फायदा मिलेगा कोई wire वगरा connect करने की कोई भी जुरत नहीं है चलिए अब हम इसे खोलते हैं यह है आपका redgear pro series wireless gamepad यह देखेगे दोस्तों आपको checker मिलता है दोस्तों box के अंदर आपको मिलता user manual जहां पर पूरा define कर रखा है इसके keypad के बारे में protect information यहां पर दिया हुआ है बटन के बारे बता रखा है कौन कौन से यहां पर keys है x y b a rs यह सब keys मिलते है यह दोस्तों यहां पर इंडिकेटर के बारे में बता रखा है रिसेट बॉटम के नीचे दिया हुआ है यह दोस्तों यह कुछ manual में information लिखा है कि यह हमें किस तरीके से connect करना है अपने pc android tv के साथ यह देखेगा पूरी यहां पर information दिया गया है और specifications के बारे में बात करें तो यहां पर specifications दे रखा है कि कितना operating temperature है humidity, operating mode, charging mode इस कितना चाहिए, charging duration कितना है, size वगरा वो सब यहां पर mention कर रखा है product weight के बारे में बात करें तो 205 gram इसका product weight है इसे side में रखते है यह है Red Gear Pro Series Gamepad यह इसका पहला receiver है बहुत ही छोटा receiver है इसे side में रखते हैं और इसके अंदर आपको दिया हुआ है USB charging cable और साथ के साथ एक और USB receiver तो दोस्तों सबसे बड़ा फायदा यह है इसके अंदर दो USB receiver दिया हुआ है अगर एक by chance खो जाता है तो आप दूसरे का use कर सकते है या आप कर सकते हैं आपके पाद दो Android TV हैं दो laptop हैं तो हर एक में आप connection करके छोड़ सकते हैं और near future किसी के साथ भी आप game खेल सकते हैं चाहे laptop में चाहे आपके Android TV में इसलिए दो receiver का यहाँ पर फायदा हमको मिलता है डिजाइन के बारे बात करें तो बहुत ही ज़्यादा sophisticated design है दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुनता है आप देख सकते हैं grip भी अच्छी खासी इसके अंदर दीवी है यह अराम से आपके हाथ से slip नहीं होगा to joystick यहाँ पर दिया हुआ है इसे हम trigger joystick भी कह सकते हैं Y, B, A और यहाँ पर X keys दिया हुआ है कुछ buttons यहाँ पर हैं जिसे हम बोलते हैं RTRB और LTLB यहाँ पर USB charging port दिया हुआ है reset button यहाँ पर दिया हुआ है और इसके back side में देखते हैं हमको क्या-क्या लिखावा मिलता है यहाँ लिखावा है red gear pro series gamepad December 2020 इसकी manufacturing date है made in China है दोस्तों जितने भी यहाँ gamepad मिलता है यह gaming accessories मिलती है वो सब China की बनी भी होती है कितना जादा सुन्दर लग रहा है यहाँ पर जो marking दिया हुआ है red gear दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुन्दा लग रहा है और इसको अगर मैं rating देना चाहूँ तो 10 out of 10 दूँगा क्योंकि हम बहुत ही easy तरीके से game खेल सकते हैं laptop में या android tv में यह देखे हैं यहाँ पर LED इंडिकेटर है जो शो करेंगे कि कितनी charging बचरी है या कितना charge हो चुका है आपका यह red gear pro gamepad यह देखे हैं दोस्तों क्या क्या चीज यहाँ पर mention है वो आप easy तरीके से देख सकते हैं back कौन सा है start rtrb सब यहाँ पर mention है इस user manual में और दोस्तों जब भी आपको start करना है तो सब से पहले आपको यह receiver लगाना पड़ेगा USB में जाए वो laptop की हो दोस्तों अगर आपको start करना है तो यह USB लगाना पड़ेगा अपने laptop की USB port में या android tv के USB port में और उसके बाद कुछ नहीं करना simple सा आपको यहाँ पर home button दबाना है और home button दबाता ही अपने आप यह synchronize हो जाएगा और आप game खेलने के लिए तयार हो जाएगे दोस्तों red gear बहुत ही reputed company है जो बहुत पुराने टाइम से gamepad बनाती भी आ रही है और इसके gamepad इतने सस्ते होते हैं कि हर कोई से खरी सकता है इसमें कोई दो रहे नहीं है यह इसका जो black और red को combination है ना यह दिखने बहुत ही ज़्यादा सुन्दा लगता है और सबसे खास बात है यह non sleepy है आप easily इसको हाथ में पकड़के game खेल सकते हैं अब वो चाहे android tv हो चाहे वो laptop हो चलिए दोस्तों अब हम थोड़ा demonstration भी कर लेते हैं कि किस तरीके से हमारा यह red gear pro gamepad वर्क करता है तो सबसे पहले जो आपका receiver है इसे आप usb port में देंगे जो आपका android tv होगा मैं यहां मैं लगा देता हूं यहां मैंने लगा दिया है यह जी पोर्ट में और अब हमको game की साइड जाना है इस ताइम मैंने जो game यहां पर download कर रखा है वो है sky force anniversary मैं इसे on करता हूं यह देखेगा यह on हो चुका है sky force anniversary और अब हमको इस gamepad के use करके यहां पर game खेलना है जैसे मैंने बताया था gamepad से हमारा game खेलना बहुती easy हो जाता है और gamepad के बिना कोई भी android tv और laptop या PC अधूरा है क्योंकि game खेल लेके लिए आपके पास gamepad होना पहुँ ज़्यादा जरूरी है और देखेगा यहां ओन हो चुका है अब मुझे यह सिंप्राइज करना है home वाला बटन दबाना है यहां मैंने home वाला बटन दबा चुका हूं और अब मुझको home वाला बटन दबाए रखना है जिससे यह android tv के साथ पेर हो जाएगा यहां पर दो लाइट जाशी है जो android tv के साथ पेर होने का शो करती है और आप मुझे okay करना है yes करा start game हो जाएगा यहां पर यह देखीगा इसे मैंने okay कर दिया okay loading होने start हो गया game तो दोस्तों इसका मतलब है कि हमारा जो gamepad है वो इस receiver के साथ connect होने के बाद आपके जो game android game है उसके साथ पेर हो चुका है और अब game खेरने के लिए हम ready है चलिए next करते हैं वाओ start हो चुका है आप game हमारा यह देखेगा वाईम थोड़ा हम पेज कर देते हैं वाओ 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 वेपन ममने अपडेड दिया है देखा कितना अच्छा गेम हम खेल पादे है आपर इसटार कलेक्टर लेते हैं दोस्तों जितना स्टार कलेक्टर हैं इसको भी बचा लेते हैं तो दोसरा इसे बहुत सारे इंडोएट गेम है जो आप खेल सकते हो वाह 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 गजब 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 जो तो तो बहुती सोब काम कर रहा है हमारा रहे लिए प्रोगेंपेड की इस ही बहुत अच्छी है इसकी और जैसे मैंने हमेशा बताया है आप इसे खरी सकते हैं हमेज़ों के फिलिपकार्ट से वह आपर डिपेंड करता है वैसे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका पाई लिंग करूंगा जिससे आप इसे चला इस बंदे को भी बचा लेते हैं दोस्तों जैसे मेरे बताया था मेरी हर एक वीडियो टेस्टीड होती है इसलिए चिता करने की कोई बात नहीं है आप इसे खरी सकते हैं बिंदास तरीके से बाइसाब गेव केलने का मजा ही अलग है एंड्रोइड टीवी पर ना सी वाक तीवी देख सकते हो बल्कि साथ के साथ आप गेविंग का भी मजा ले सकते हो और इसलिए आप देखने हैं मोट रोला का विवाविट टीवी 55 inch 4K अल्ट्रा हाइड एक्टीशन टीवी जिसका का रिव्यू मैं जल्द ही अपने चैनल पर लेकर रहूँगा दोक्तों यह भी टेस्टिंग मोड में लगा हुआ है जैसे इसकी हम टेस्टिंग पूरी करेंगे तो मैं इसका जरूर रिव्यू लेकर रहूँगा और इस टेम गेम हमारा ओर हो चुका है कि बहतरी तरीके से म गेम खिल रहा हूँ विधी हलप आप दीस रेट गियर प्रो गेम पैड तो आशे करता हूँ कि आपको मजा रहा होगा यह वीडियो देखने में तो जरूर कमेंट सेक्शन में जाकर बताए कि आपको वीडियो कैसी लग रही है तो यह तो मैंने स्मॉल डिमोंस्टेशन दि इसका जो लुक है जबरतस है दोस्तो और इसको पकड़ने में ऐसा मैसूस होता है कि आपने एक बहतरीन गैजट पकड़ रखा है तो दोस्तो इंतजार ना करें तुरंत इसे खरीदें Amazon और Flipkart से जैसा मैंने बार-बार में कह रहा हूँ दोस्तो ऐसे आपको बहुत सारे गेम्स मिल जाएंगे जो प्ले स्टोर पर रहते हैं आप वहां से डाउनलोड करके और इस गेंपैट की सायता से आप कोई भी गेम खेल सकते हैं अपने Android TV, Laptop और PC में तो अगर मैं इसको नंबर देना चाहूँ तो 10 आप 10 जोंगा क्योंक पता है मेरी एक अपनी वेबसाइट है www.gtfeaturetechnology.com आप वहाँ पर जाकर रजिस्टर करके आप अपनी पोस्त को शेर कर सकते हैं कहने का मतलब यह है अगर आप विलोगिंग के शौकीन है तो वहाँ पर आप अपनी पोस्त को शेर कर सकते हैं और वो आपकी पोस्त और भी लो चाते हैं तो बिंदास तरीके से आप मेरी वेबसाइट www.gtfeaturetechnology.com पर आप पोस्त को डाल सकते हैं तो आशा करता हूँ आप सभी लोग वहाँ पर रजिस्टर होंगे और वहाँ पर अपनी पोस्त डालेंगे जिससे नियर फ्यूचर ओल लोगों को फायदा होगा दोस्तों आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरी आने वाली वीडियो का लोग तो दा सकते हैं दोस्तों जैसे सभी लोगों को पता है कि मेरी जो वीडियो आती है वो फूली टेस्टी होती है तो दोस्तों आप झाल झाल